गुड मॉर्निंग विद्यार्थियों, साई राम। आज हम लक्ष्मी पार्ट दो देखेंगे। इसके पहले वाले वीडियो में हमने लक्ष्मी पाठ पढ़ा है, जो कि हमने आधा ही पढ़ा है, पूरा पाठ नहीं पढ़ा, क्योंकि पाठ बहुत बड़ा है और वो पाठ एक बार में हम नहीं पढ़ पाते। तो इसलिए इस दूसरे वीडियो में हम पाठ को आगे बढ़ाते हैं। यह लक्ष्मी पाठ हमारे पास किसके रूप में है? कहानी के रूप में है। बच्चों, आप लोग ने पहले पाठ में जो पहला पाठ था लक्ष्मी का, उसमें आपने देखा होगा कि कहानी कैसी है, संवादात्मक है। कहानीकार ने क्या बताया है कहानी में कि गाय, जो हमारी लक्ष्मी गाय है, पशु प्रेम की भावना के बारे में बताया है। बच्चों, कहानी शुरू करने से पहले हमें कहानी के पात्रों के बारे में भी जानकारी हो तो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि कहानी के पात्र अगर हमारे समझ में आ जाएं तो हम कहानी आसानी से समझ सकते हैं। और कभी-कभी आप लोगों को पूछा जाता है कि कहानी में कौन-कौन से पात्र थे। ठीक, अब हम शुरू करते हैं पाठ दो लक्ष्मी। मैंने यहाँ पे गाय इससे लिखा है क्योंकि जो हमारी गाय है उसका नाम क्या है? लक्ष्मी है। पहला हमारा कहानी के जो पात्र है हमारी लक्ष्मी गाय है। फिर उसके बाद हमारे कहानी के पात्र कौन है? ज्ञान सिंह है। ज्ञान सिंह के बाद रहमान, जिन्होंने गाय के पीठ पर डंडा बरसाया था, पार्ट वन में हमने देखा था। फिर उसके बाद कौन है? करामत अली और उसकी पत्नी। बच्चों, कहानी शुरू करने से पहले हम ये देख लें कि पहले पार्ट में हमने कहानी कहाँ तक पढ़ी थी। हमने कहानी इस तरह तक पढ़ी थी कि जब ज्ञान सिंह रिटायर हो गए थे तो उन्होंने अपनी गाय किसे दी थी? अपने दोस्त करामत अली को देखभाल करने के लिए। गाय कुछ सालों तक दूध देती है, फिर उसके बाद गाय क्या हो जाती है? बूढ़ी हो गई है और बूढ़ी हो जाने के कारण वह दूध नहीं दे पा रही, तो उसके ऊपर रहमान क्या करता है? डंडे बर, बरसाता है, जिसकी वजह से करामत अली को बहुत दुख होता है और वह इसी चिंता में लगा रहता है कि किस प्रकार मैं गाय की देखभाल करूं। और यही चिंता में वह कहाँ पहुँचता है? अपने कारखाने, जहाँ वह काम करने जाता है। और वहाँ उसकी मुलाकात किससे होती है? उसके एक दूसरे दोस्त से, जिसका नाम है नईम। नईम से मुलाकात होती है। जब नईम उससे पूछता है, क्या बात है, तुम इतने परेशान क्यों हो? तब करामत अली कहते हैं कि मैं अपनी गाय को लेकर परेशान हूँ। तो नईम करामत अली को सलाह देते हैं कि तुम्हें क्या करना चाहिए। अब हम आगे पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। अब देखते हैं नईम क्या सलाह देते हैं। करामत अली ने हौका भरते हुए कहा, हाँ, परेशानी से छुटकारा पाया जा सकता है। बहुत आसान तरीका है, लक्ष्मी को बेच दिया जाए। वह नईम के पास से हटकर अपने काम में जुट गया। करामत अली के दोस्त नईम ने क्या सलाह दिया कि एक काम करो, तुम गाय को बेच दो और जिससे क्या होगा, आपको छुटकारा मिल जाएगा। इसकी वजह से करामत अली को बहुत बुरा लगता है क्योंकि वह अपनी गाय को बेचना नहीं चाहते। करामत अली रात का गया, सवेरे कारखाने से घर लौटा। रात की ड्यूटी से घर लौटने पर ही वह लक्ष्मी को दूहता था। दूहता मतलब दूध निकालता था, लेकिन अब तो लक्ष्मी दूध दे नहीं रही है तो दूहने का सवाल ही नहीं पैदा होता। घर में घुसते ही उसने रमजानी से पूछा, क्या लक्ष्मी को अभी तक चारा नहीं दिया? क्योंकि जब करामत अली घर पहुंचता है, देखता है कि रमजानी के सामने खाने के लिए कुछ नहीं है, तब वह अपनी पत्नी से पूछता है, अरे अभी तक रमजानी तुमने लक्ष्मी को खाने को कुछ नहीं दिया, चारा नहीं दिया? बच्चों, यहाँ पे एक शब्द आया है, हौका भरना। हौका भरने का अर्थ होता है दीर्घ निश्वास लेना, जो ऊपर था। अब आगे हम देखते हैं कि रमजानी क्या सवाल का जवाब देती है। रमजानी कहती है कि बोली, रहमान से तो कहा था। रहमान कौन है? करामत अली का बेटा। अब करामत अली कहते हैं, तुम दोनों की मर्जी होती तो गाय को अब तक चारा मिल चुका होता। सही बात है ना बच्चों, अगर वही गाय दूध दे रही होती तो रमजानी और रहमान उसे पहले ही चारा खिला चुके होते कि चारा खिला दो, गाय दूध देगी। लेकिन अब वो दूध नहीं दे रही है तो उसे चारा भी नहीं दिया गया। तो वही करामत अली कहते हैं, अगर वह दूध नहीं दे रही है तो क्या उसे भूखा रखोगे? कहते हुए करामत कटा हुआ पुआल, खली और दर्रा आदि ले जाकर लक्ष्मी के लिए सानी तैयार करने लगा। सानी तैयार करने का अर्थ है बच्चों यहाँ पे भोजन तैयार करना। खली, दर्रा और पुआल। खली, दर्रा, दर्रा क्या होता है? अनाज को जब पीसा जाता है तो उसके जो छिलके निकलते हैं वह होता है दर्रा। खली यह एक जानवरों को खाने का भोजन है। और पुआल, पुआल वह होता है कि जो धान की खेती होती है तो धान की खेती में से धान जो घास कटती है तो धान को अलग कर लिया जाता है और पुआल को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दिया जाता है। आगे देखते हैं क्या होता है। करामत अली ने सानी तैयार कर लिया। लक्ष्मी उतावली सी तैयार हो रही थी, सानी में मुंह मारने लगी। मतलब वह सुबह से भूखी थी और मुंह मारना मतलब जल्दी जल्दी खाना। बच्चों कभी-कभी हमारे साथ भी ऐसा होता है, बहुत ज़ोरों से भूख लगी होती है तो हम खाने में ऐसे टूट पड़ते हैं जैसे हमने कभी खाना खाया ही ना हो। तो लक्ष्मी के साथ भी ऐसा होता है, वह सुबह से भूखी है तो वह जल्दी जल्दी खाने लगी। गाय को सानी देकर करामत अली उसकी पीठ देखने लगा। सही बात है, पहले ही हमने देखा था शुरुआत में कि पीठ पर डंडे बरसाए गए थे, तो करामत अली पीठ देखने लगा कि गाय का जो पीठ लाल हो गया था अब ठीक है क्या। रोगन ने अच्छा काम किया था, दाग कुछ हल्के पड़ गए थे। रोगन लेप लगाया गया था गाय के ऊपर, तो वह अच्छा काम किया था उसने, जिसकी वजह से जो लक्ष्मी के ऊपर दाग लगा था, घाव लगा था, वह हल्का पड़ गया था। अब आगे क्या होता है? आगे यह होता है कि 10-15 दिन यूं ही चल रहा था। एक दिन करामत अली ने पुआल लाने के लिए रमजानी से क्या मांगे? पैसे मांगे। तो वह बोली, मैं कहाँ से पैसे दूं? पहले तो दूध की बिक्री से पैसे जमा रहते थे, उनसे ही दे देती थी, अब कहाँ से दूं? सही बात है विद्यार्थियों, 10-15 दिन तक तो ऐसे ही चलता रहा कि कोई उसे खाना न दे रहा था, कुछ भी दे दे रहे थे, अच्छे से भोजन नहीं दे रहे थे। तो करामत अली ने अपनी पत्नी से कहा, भाई पैसे दो, मैं लक्ष्मी के लिए चारा ले आऊँ। पत्नी ने कहा, दूध बेचते थे तो उससे जो पैसा मिलता था उससे उसकी देखभाल हो जाया करती थी, उसका खाना आ जाया करता था, अब मैं कहाँ से दूँ पैसे? फिर उसके बाद क्या होता है? फिर उसके बाद ये होता है कि रमजानी अपने पास जो कुछ भी थोड़ा बहुत पैसा बचाई होती है वह लेके आती है। क्या कहती है? लो, यह राशन के लिए कुछ रुपए रखे थे। कहते हुए रमजानी ने संदूचकी में से बीस का एक नोट निकालकर उसे थमाते हुए कहा, इससे लक्ष्मी का राशन ले आओ। मतलब उसने थोड़ा बहुत बचा कर रखा था। संदूचकी मतलब छोटी सी पेटी, संदूचकी मतलब पेटी, उसमें पैसे रखे थे, वह लाके उन्होंने करामत अली को दिया। ठीक है, इससे लक्ष्मी के दो चार दिन निकल जाएंगे। कितने निकल जाएंगे? दो चार दिन निकल जाएंगे। आखिर इस तरह कब तक चलेगा? रमजानी दुखी स्वर में बोली, तुम इसे खुला छोड़कर आजमा कर तो देखो, कहते हो तो ऐसा ही करके देखेंगे। मतलब रमजानी करामत अली को सलाह देती है, एक काम करो, इसे थोड़ा खुला छोड़कर आओ। खुला छोड़कर आना का अर्थ होता है विद्यार्थियों कि गांव वगैरह में क्या होता है कि जानवरों को चरने के लिए बाहर छोड़ देते हैं, जहाँ पे वह हरी दूब रहती है, छोटे-छोटे घास होते हैं, तो वह अपनी मर्जी से पेट भरकर खा लेते हैं, तो उनके खाने की समस्या हल हो जाती है। तो रमजानी भी यही कहती है कि गाय को कहीं छोड़ आओ जहाँ हरी घास हो, दूब हो, तो जिसके वजह से इसका पेट भर जाएगा, तो थोड़ी इसके खाने की समस्या कम हो जाएगी।
करामत अली कहते हैं, ठीक है, मैं ऐसा करके देखूँगा। बच्चों, एक मुहावरा आया था, मुँह मारना, जल्दी जल्दी खाना। इसका वाक्य प्रयोग कैसे करेंगे? इसका वाक्य प्रयोग करने पर रमेश को भूख लगती है तो वह मुँह खाने पर मुँह मारने लगता है, मतलब वह जल्दी जल्दी खाने लगता है। कभी कभी आपको परीक्षा में क्या पूछा जाता है? जल्दी जल्दी खाना शब्द के लिए परिच्छेद में आया हुआ मुहावरा ढूंढकर लिखिए। तो इस प्रकार अब हम देखते हैं हमारी कहानी आगे कहाँ बढ़ती है। अब क्या होता है कि जब रमजानी करामत अली को कहती है कि एक काम करो, तुम इसे छोड़ के आ जाओ, तो दूसरे दिन ऐसा होता है। दूसरे दिन रहमान सवेरे आठ नौ बजे के करीब लक्ष्मी को इलाके से बाहर जहाँ नाला बहता है, जहाँ झाड़ झंखाड़ है और कहीं धूप के कारण ज़मीन हरी नजर आती है, छोड़ आया, ताकि वह घास इत्यादि खाकर अपना कुछ पेट भर ले। लेकिन माँ बेटे को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि लक्ष्मी डेढ़ घंटे बाद ही घर के सामने आकर खड़ी हो गई। उसके गले में रस्सी थी। एक व्यक्ति उसी रस्सी को हाथ में थामे हुए कह रहा था, यह गाय क्या आप लोगों की है? अब इन्हें इस बात का आश्चर्य होता है कि जो हम गाय को वहाँ छोड़कर आए थे, वही गाय थोड़े समय बाद आके दरवाजे पे खड़ी हो गई है। और क्या है, एक व्यक्ति उसे लेकर आया है और कह रहा है कि क्या यह तुम्हारी गाय है? देखो, और यह क्या है, हमारी गाय का सारा चारा खा गई है, इसे आप लोग बांध कर रखें, नहीं तो कांजी हाउस में पहुंचा देंगे। रमजानी चुप खड़ी आगंतुक की बातें सुनती रही। और क्या होता है, रमजानी चुपचाप खड़ी आगंतुक, आगंतुक मतलब जो व्यक्ति आया हुआ है उसकी बात सुन रही है और क्या कर सकती है। बच्चों, यहाँ पे दूब, दूब का अर्थ क्या होता है? दुर्वा, एक प्रकार का घास। कांजी हाउस, कांजी हाउस का अर्थ होता है सरकारी मवेशी खाना, जिसमें लावारिस पशुओं को बंद करके रखा जाता है। बच्चों, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस प्रकार जब रमजानी ने करामत अली को सलाह दी कि गाय को आप क्या करो, छोड़ के आओ कहीं और, जहाँ पर क्या होगा कि यह खा, चारा खा के आएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं। कुछ समय बाद एक व्यक्ति आता है उस गाय को लेकर, बोलता है यह तुम्हारी गाय है, तुम इसे रखो, नहीं तो हम इसे क्या करेंगे, कांजी हाउस में छोड़ देंगे। उन्होंने जो दूसरा सोल्यूशन ढूंढा था वह भी कम हो गया। जो दूसरी परेशानी का हल कि भाई इसे कहीं और छोड़ देंगे, खा पी के घर पे चली आएगी, खाने की समस्या दूर हो जाएगी। अब आगे देखते हैं अब क्या होता है। दोपहर बाद जब करामत अली ड्यूटी से घर लौटा और नहा धोकर कुछ नाश्ते के लिए बैठा तो रमजानी उससे बोली, मेरी मानो तो इसे बेच दो।
अब इन लोगों ने सबसे कोशिश कर चुके कि थोड़ा बहुत जो राशन पानी की व्यवस्था थी वो भी वो भी किया, नहीं हुआ। गाय को बाहर छोड़ के देखा, वो भी नहीं हुआ। तो रमजानी ने क्या कहा, एक काम करते हैं, हम इसे बेच देते हैं। फिर बेचने की बात करती हो, कौन खरीदेगा इस बुढ़िया को? करामत अली को पसंद नहीं है अपनी गाय को बेचना। रहमान कुछ कह तो रहा था, उसे कुछ लोग खरीद लेंगे। उसने किसी से कहा भी है, शाम को वह तुमसे मिलने भी आएगा। करामत अली सुनकर खामोश रह गया। उसे लग रहा था सब कुछ उसकी इच्छा के विरुद्ध होता जा रहा है, शायद जिस पर उसका कोई वश नहीं है। करामत अली भी अपनी जगह सही है विद्यार्थियों, वह भी क्या कर सकता है। करामत अली यह अनुभव करते हुए कि लक्ष्मी की चिंता अब किसी को नहीं, वह क्या हो गया, खामोश हो गया। उठा और घर में जो सूखा चारा पड़ा था उसके सामने डाल दिया। किसके सामने डाल दिया? हमारी लक्ष्मी गाय के सामने। वही जो हमारी लक्ष्मी को दर्रा, पुआल, खली खाने को मिलता था, आज उसके सामने क्या रखा हुआ है? सूखा चारा रखा हुआ है। लक्ष्मी ने चारे को सूंघा और फिर उसकी तरफ निराशापूर्ण आंखों से देखने लगी, जैसे कह रही हो, कहना चाहती हो, मालिक यह क्या, आज क्या मेरे फाकने को यह सूखा चारा ही है, दर्रा खली कुछ नहीं। फाकना, फाकने का अर्थ होता है खाना। क्या मालिक आज आप मुझे ये सूखा चारा ही दोगे? बेचारा करामत अली कर भी क्या सकता था, उसके पास तो कुछ था ही नहीं अपनी गाय को खिलाने के लिए। आगे देखिए आगे क्या होता है। गाय भी अपने मालिक की भावना को समझ रही है। अब करामत अली से रहा नहीं गया। करामत अली उसके पास से उठकर मुंह हाथ धोने के लिए गली के नुक्कड़ पर जहाँ नल है उस ओर चल पड़ा। सात आठ बजे के करीब रहमान एक व्यक्ति को अपने साथ लाया। करामत अली उसे पहचानता था। इसके पहले में हमने ये पढ़ा ना कि रमजानी बोलती है कि हम इसे बेच देंगे, रहमान एक व्यक्ति को जानता है, तो ऐसा ही होता है। सात आठ बजे के करीब रहमान एक व्यक्ति को अपने साथ लाया। करामत अली उसे पहचानता था। इसके पहले कि उससे कुछ औपचारिक बातें हो, करामत अली ने पूछा, क्या तुम गाय खरीदने आए हो? उसने जवाब में कहा, हाँ मैं गाय खरीदने आया हूँ। आगे क्या होता है? अब आगे ये होता है, बूढ़ी गाय है, दूध वूध तो नहीं देती। करामत अली क्या कहता है, गाय बूढ़ी है, दूध तो दे नहीं रही है, तो क्या हुआ, तुम इसे क्या करोगे लेकर?
मैं कहीं और बेच दूँगा। वो व्यक्ति क्या कहता है? मैं इस गाय को कहीं और बेच दूँगा। करामत अली जानते थे उस व्यक्ति को। वह करामत अली व्यक्ति पे गुस्सा होते हैं और कहते हैं, यह तुम्हारा पुराना धंधा है, मैं जानता हूँ, मुझे तुम्हें गाय नहीं बेचनी। करामत मियाँ ने उसे कोरा जवाब दिया। कोरा जवाब दिया का अर्थ होता है बच्चों, साफ मना कर देना। कोरा जवाब, साफ मना कर देना। रमजानी करामत के चेहरे के भाव भापती हुई बोली, क्या यह भी कोई तरीका है? आने वाले को खड़े खड़े दुत्कार कर भगा दो। तुम जानती हो वह कौन है? करामत अली ने कटु स्वर में कहा। करामत अली को तो गाय बेचनी भी नहीं थी और वह जो व्यक्ति था वह अच्छा व्यक्ति नहीं था, वह गाय का जाके दुरुपयोग करता। इसलिए करामत अली अपनी पत्नी से कहते हैं, तुम्हें पता है वह व्यक्ति कौन है? वह लक्ष्मी को ले जाकर वहाँ बेच आएगा जहाँ वह टुकड़े टुकड़े होकर बिक जाएगी। मेरे दोस्त ज्ञान सिंह को इसका पता चल गया तो वह मेरे बारे में क्या सोचेगा। सही बात है ना मित्रों, दोस्तों, कि यहाँ पर करामत अली ने अपने मित्र से वादा किया था कि मैं तुम्हारी गाय की बरोबर देखभाल करूँगा, तो यहाँ मित्र से जो वादा था वो झूठा पड़ जाता ना। उस दिन करामत अली बिना कुछ खाए पिए रात को बिना बिस्तर की चारपाई पर पड़ा रहा। नींद उसकी को आंखों से कोसों दूर थी। करामत अली बहुत चिंतित हो उठा था कि अब मैं क्या करूं, और रात भर उसे नींद नहीं आई। बिना बिस्तर के वह चारपाई पर पड़ा रहा। रात काफ़ी निकल चुकी थी। सवेरे देर तक वह लेटा ही रह गया। कुछ देर बाद करामत अली ने चारपाई छोड़ी, मुंह हाथ धो घर से बाहर निकल पड़ा। लक्ष्मी के गले में बंधी हुई रस्सी खूंटे से खोली और उसे गली से बाहर ले जाने लगा। रमजानी जो दरवाजे पर खड़ी यह सब देख रही थी, बोली, इसे कहाँ ले चले? रमजानी को आश्चर्य हुआ, अरे इतने सुबह सुबह ये गाय को लेकर कहाँ जा रहे हैं? वो पूछी, कहाँ ले जा रहे हो उसे? करामत अली ने जवाब दिया, जहाँ इसकी किस्मत हो। करामत अली ने कहा, जहाँ इसकी किस्मत में लिखा हो। वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। लक्ष्मी बिना किसी रुकावट या हुज्जत के उसके पीछे पीछे चली जा रही थी। वह उसकी रस्सी पकड़े सड़क पर आगे की ओर चलता चला गया। चलते चलते कुछ क्षण रुक कर वह बोला, वह अपनी लक्ष्मी से बातें करने लगा। वह अपनी लक्ष्मी से बोला, लक्ष्मी चल, अरे, गौशाला यहाँ से दो किलोमीटर दूर है। बच्चों, अब समझ में आया कि करामत अली लक्ष्मी को कहाँ ले जा रहा था? गौशाला ले ले जा रहा था। सही बात है ना? यहाँ वहाँ उसे भूखा रखने से बेटर, भूखा तड़पाने से बेहतर है कि वह उसे अच्छी जगह पहुँचा दे। यहाँ से गौशाला दो किलोमीटर दूर है। तुझे गौशाला में भर्ती करा दूँगा। वहाँ इत्मीनान से रहना। वहाँ तो हमारे घर की तुलना में मज़े से रहेगी। भले ही मैं वहाँ न रहूँ, पर जो लोग भी होंगे मेरे ख्याल से तेरा अच्छे से ध्यान रखेंगे, तुम्हारे लिए अच्छे ही होंगे। मैं कभी-कभी तुम्हें देख आया करूँगा, तब तो मुझे पहचानोगी भी नहीं, खुदा न, न जाने। मतलब करामत अली कहते हैं बहुत दुखी हैं, वह अपनी गाय को छोड़ना नहीं चाहते, लेकिन वह भी क्या है, मजबूर हैं। अपने मित्र का वादा भी उन्हें निभाना है कि उनकी गाय का उन्होंने सही तरीके से देखभाल किया। वह कहते हैं कि मैं तुझे जहाँ छोड़ने जा रहा हूँ तू वहाँ बहुत अच्छे से रह लेगी। मैं तुम्हारे लिए, वे जो लोग हैं वो तुम्हारे लिए अच्छे ही होंगे। मैं कभी-कभी तुम्हें देख आया करूँगी, तब पता नहीं तुम मुझे पहचान पाओगी भी कि नहीं, खुदा जाने। कहते हुए करामत अली का गला भर आया, उसकी आँखों में आँसू उतर आए। गला भर आना, रु, रुआंसा हो उठना, यह हमारा एक मुहावरा है। बच्चों, करामत अली दुखी हो अपनी गाय को भारी कदमों से लेते हुए आगे बढ़ते चला गया। चल लक्ष्मी चल, जल्दी जल्दी पैर बढ़ा। और वह खुद किसी थके मांदे बूढ़े बैल की तरह भारी कदमों से आगे बढ़ने लगा। मतलब थके मांदे बूढ़े बैल की तरह। इसका अर्थ ये हुआ विद्यार्थियों कि करामत अली नहीं चाहता था कि वह अपनी गाय को गौशाला छोड़े, लेकिन वह मजबूर था। फिर भी वह अपनी गाय के लिए उसने अच्छा सोचा और उसे वह कहाँ ले गया, गौशाला में छोड़ने के लिए वह आगे बढ़ा। तो इस प्रकार हमारी कहानी यहाँ पे समाप्त होती है। बच्चों, कहानी से हमने क्या देखा, क्या सीखा कि करामत अली अपने जो पशु प्रेम की भावना है उसके अंदर वह सही मायने में सही है, वह अपनी गाय के प्रति उसका लगाव भी सही है, लेकिन वह क्या करे, अपनी परिस्थिति से वह मजबूर है। बच्चों, यहाँ पे जो कहानीकार ने कहा कि अपने मित्र के प्रति वचन और जिम्मेदारी उसने वह बरोबर निभाई, प्राणी मात्र के प्रति दया की भावना व्यक्त किया उसने, और जैसे कहानीकार ने ये बताया है कि अनुपयोगी हो जाने पर हमें क्या प्राणियों को छोड़ देना चाहिए? मानवता का यही धर्म है? नहीं बच्चों, मानवता हमें ये नहीं सिखाती कि अनुपयोगी हो जाने पर हमें उस चीज़ को छोड़ देना चाहिए, जानवरों को नहीं, उनके साथ वैसा ही सौहार्दपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। मेरे ख्याल से बच्चों, आप लोग को कहानी समझ में आ गई होगी और कहानी से हमें यह सीख भी मिली कि अगर आपके पास भी पालतू जानवर है, पालतू पशु हैं, तो हमें भी उनके साथ ऐसा ही व्यवहार करना है, मानवतापूर्ण। अगर वह हमारे लिए अनुपयोगी हैं, फिर भी हमें उनका साथ निभाना है, हमें उनके साथ वैसे ही प्यार भरा व्यवहार करना है, उनका कभी भी अनादर नहीं करना है। बच्चों, यह कहानी हमें बहुत अच्छी सीख देती है। अब हम कहानी तो हमने सीख लिया, अब हम देखते हैं कि जो हमारी कहानी है, कहानी में किस प्रकार के हमारे प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे मैंने एक मुहावरा बोला था, गला भराना, मतलब आवाज़ भराना। कभी-कभी हमें मम्मी बहुत ज़ोरों से डांट देती है ना, तो हमारा गला भराता है, हम चाहते हुए भी नहीं बोल पाते, रुआंसा हो जाना। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम जिससे बहुत प्यार करते हैं वह व्यक्ति हमसे दूर जा रहा होता है, तो हमारा गला भर आता है, हम रोने जैसे हो जाते हैं। अब बच्चों हम आगे देखते हैं हमारा जो स्वाध्याय है, स्वाध्याय में अलग-अलग ढंग ढंग के प्रश्न पूछे जाते हैं। आकृति पूर्ण करो, चौखट भरो, सही गलत लिखो, फिर उचित जोड़ियाँ मिलाओ। यहाँ पे मैं दो पर, प्रकार के आपके पास स्वाध्याय बता रही हूँ जिसमें आपसे अक्सर गलतियाँ हो जाती हैं, उसे आपको वो गलतियाँ नहीं करनी है। कक्षा नौवीं में भी हमने पढ़ा है, लेकिन आप लोगों से गलतियाँ हुई हैं, हमें उन गलतियों को सुधारना है। जैसे पहले, उचित घटनाक्रम लगाकर वाक्य फिर से लिखिए। अब यहाँ पे दिया है उचित घटनाक्रम। उचित घटनाक्रम का अर्थ हुआ विद्यार्थियों, जो कहानी है हमारे जिस घटना के अनुसार वो घटी है वो लिखना है हमें। अब जैसे पहला है, उसके गले में रस्सी थी, रहमान बड़ा मूर्ख है, वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया, उसने तुम्हें बड़ी बेदर्दी से पीटा। बच्चों ये कहानी ऊपर, कहानी की ये जो लाइनें ऊपर नीचे करके है, सीक्वेंस में नहीं है। तो हमें सीक्वेंस में लाने के लिए सबसे पहले कौन सी घटना घटित हुई थी? सबसे पहले ये घटना घटित हुई थी कि रहमान बड़ा मूर्ख है। दूसरी घटना क्या घटित हुई थी? उसने तुम्हें बड़ी बेदर्दी से पीटा है। तीसरी घटना क्या घटित हुई? उसके गले में रस्सी थी। चौथी घटना, वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया।
तो ये हमारी हुई घटनाक्रम। और बच्चों आप लोग क्या करते हो? जैसे मैंने कहा, पहली घटना क्या है? रहमान बड़ा मूर्ख है। उसका नंबर क्या दिया हुआ है? दो। आप लोग भी वैसे दो नंबर डाल के लिखते हो, रहमान बड़ा मूर्ख है। नहीं, आपको वहाँ लिखना है नंबर वन, रहमान बड़ा मूर्ख है। नंबर दो, उसने तुम्हें बड़ी बेदर्दी से पीटा। नंबर तीन, उसके गले में रस्सी थी। नंबर चार, क्या आएगा? वह लक्ष्मी को सड़क पर ले आया। अब इसमें आपकी गलती नहीं, और ये बच्चों आसानी से दो नंबर हमें मिल जाते हैं बिना ज़्यादा कुछ मेहनत किए हुए। आप गलती करते हो और नंबर चले जाते हैं। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है? गलत वाक्य सही करके लिखो। आप लोगों ने गलत और सही देख लिया, आंख बंद करके लिख दिया, यह गलत है यह सही है। नहीं, इसमें क्या लिखा है? गलत वाक्य सही करके लिखो। आपसे ये नहीं पूछा है गलत सही लिखिए। क्या पूछा है? गलत वाक्य को सही करके लिखिए। जैसे पहला प्रश्न है, करामत अली पिछले चार सालों से गाय की सेवा करता चला आ रहा था। क्या वाक्य ये सही है? सोचो। नहीं, पहली वीडियो वाले पार्ट में हमने पढ़ा था। नहीं, कितने साल से? तीन सालों से ना। तो करामत अली पिछले चार सालों से गाय की सेवा करता चला आ रहा था। वहाँ क्या लिखोगे? यह वाक्य गलत है। फिर सही वाक्य लिखोगे कि करामत अली पिछले चार सालों से नहीं, तीन सालों से गाय की सेवा करता चला आ रहा था। तब जाके आपको एक नंबर मिलेगा। आधा नंबर किस पे मिलेगा? वाक्य सही है कि गलत, आपने वो फाइंड आउट किया उसके लिए, और आधा नंबर आपने वाक्य सही करके लिखा। अगर स्पेलिंग मिस्टेक्स की, मात्राओं की गलती की, तो नंबर की उम्मीद मत रखना। देख के ही तो हमें लिखना है बच्चों, देख के लिखोगे तो आराम से नंबर मिलेंगे। बहुत आसानी से हम नंबर हासिल कर सकते हैं छोटी-छोटी गलतियों को सुधार कर। दूसरा है, करामत अली को लक्ष्मी की पीठ पर रोगन लगाने के बाद इत्मीनान हुआ। सही बात है, रोगन लगाने के बाद इत्मीनान हुआ था? नहीं, वह जब उसे देखता है कि उसका घाव ठीक हो गया है तब उसे इत्मीनान होता है, जो इसी वीडियो में था। तो यह भी गलत है, इसे भी हम क्या करेंगे? सही करके लिखेंगे। आई बात समझ में विद्यार्थियों, बच्चों? मेरे ख्याल से कहानी भी आपको समझ में आ गई होगी। इसके साथ आपको इसका असाइनमेंट भी मिलेगा। उस असाइनमेंट में अलग प्रकार के आपको प्रश्न दिए हैं। बच्चों, मैंने पढ़ाते वक्त एक बात और बताना भूल गई, वह यह कि गाय का समानार्थी शब्द क्या है? धेनु। गाय का समानार्थी शब्द क्या होता है? धेनु। आपसे पूछा जाता है गाय का समानार्थी शब्द, गाय का पर्यायवाची शब्द, तो गाय का समानार्थी शब्द क्या है? धेनु। यह हमें याद रखना है और यह जरूर ही पूछा जाता है।
मेरे ख्याल से आप लोगों को यह कहानी समझ में आ गई होगी। हमारी गाय लक्ष्मी, हमारी गाय लक्ष्मी कैसी लगी आपको? कहानी कैसी लगी? उम्मीद है आप लोग को कहानी समझ में आई होगी, स्वाध्याय भी समझ में आया होगा। चलिए अब हम अगले बाद मिलते हैं। धन्यवाद।